नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज जो मैं आपको वीडियो बताने वाला हूँ आज इस उपाय के बारे में हम बात करेंगे इस उपाय को करने से आपके जीवन से कल है तो हमेशा के लिए ही मिट जाएगा और आपके कभी तिजोरी खाली है आपके पर्स में पैसे नहीं है कभी पैसे टिकता नहीं है आपके घर में तिजोरी में हमेशा और आपके पर्स में हमेशा पैसे टिकने लगेंगे आपका चंद्र, शुक्र, शनी, सुर्य और मंगल इस किरिया को करने से मजबूत होता है और ये सबी ग्रह कारक होते हैं कि आपके जीवन में आपको काम्याभी, सुंखसप्ति, मानसमान, धनलक्षमी और वैभब आजी की कामना को पूरा करें। इसलिए आज की वीडियो बहुत ही महतुपूर्ण है, जिसमें हम आपको ऐसा उपाय बताएंगे, जिसे करने से आपके जीवन में आप इन सभी ग्रहों का मजबूतों करी पाएंगे, साथ ही अपने जीवन में एक सुख में जीवन भी जीव पाएंगे। तो दोस्तो आज इस वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखें और कमेंट बॉक्स में जै मता दी, जै बजरंग बली एक बार अवश्य लिख दें और इस वीडियो को अंत तक देखें, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप गुनते है, इसका सीधा संबंद सूरे ग्रह से है, और सूरे ग्रह जब किसी व्यक्ति का मजबूत होता है, तो उसका सीधा संबंद आपके मान संबंद और काम्यावी से होता है, और जब किसी व्यक्ति का दिमाग शान्त हो, सही ठीकाने पर हो, और जेब में पैसा हो, तो मांसमान की प्राप्ती तो होगी यह तो बहुत ही आम सी बात है इसे हर कोई जानता है दोस्तु आपको हम एक बार फिर बता दे कि अगर आप इस को भाएक को हर रोज करते हैं तो आपके जीवन में आपको काम्याब होने से कोई भी नहीं रोख सकता है ऐसा नहीं हो सकता कि आपके जीवन में आपके पास पैसर टिके नहीं आपका पर्स खाली रहे या फिर आपके तिजोरी खाली रहे ऐसा हो ही नहीं सकता है इसलिए बस आप इस वीडियो को पूरा अंतर तक देखें और कमेंट बोक्स में जै माता दी जै बजरंग बली एक बार वश्य लिखें और चैनल को सबस्क्राइब भी करें तो हमने आपको बताया कि यहों का आटा जो आप अपने घर में मलते हैं इसका सीधा असर सीधा तालुक आपके सूरे ग्रह से होता है दोस्तों आपको क्या करना है जब भी आप अपने घर में आटा गूंजते हैं तो आपको इस बात का बिलकुल ध्यान रखना है कि आप अपसर ये गल्ती तो नहीं करते हैं कि जैसे प्रकार से आटा गूंज लेने के बाद आप उसे गोल-गोल बना करके रख देते हैं ऐसा आप हरगिज भी नहां करें क्योंकि दोस्तों आपने ध्यान दिया हो कि जब भी किसी पित्रों के पिंड बरे जाते हैं तो ऐस प्रकार का आटा वहां लगाय जाता है और जब भी कभी माता की या पर किसी देवी देवता की पूजा की जाती है तो वाँ पर हम अपने हाथ का छापा लगा करके फिर उनकी पूजा करते हैं यानि कि जब भी आप आटा गोंद लेने के बाद आप उसके उपर अपनी हाथ का छापा अपनी उगलियों का छापा अवश्य लगाए इस प्रकार के छापे को कभी भी कोई भी नेगेटिव एनरजी कभी भी तोड़ नहीं पाती है तो आप इस प्रकार से आटा गोंदे और आटा गोंद लेने के बाद अस पर आप कभी से चिकना न रखे बलकि उसके उपर आप अपने उगलियों के चापे छोड़ दे लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आटा गोंदे समय आपको उस आटे में क्या मिलाना है आपको उस आटे में 5 बूंद घी की और पांच से ग्यारा दाने आपको चीनी के अवस्य मिला लेने है और उसके बाद आप जब आटा गोंद ले और इस बात का आप ध्यान रखें कि जब भी आप अपनी जो घर की पहली रोटी बनाएंगे उसे आप गाय को देंगे और जो अंतिम रोटी होगी उसे आप एक कुत्ते को देंगे कुत्ता अगर काले रंका हो तो बहुत ही उत्तम है लेकिन अगर नहीं मिल पाता है काले रंका कुत्ता तो आप किसी भी प्रकार के कुत्ते को अवश्य दें लेकिन गर के अंतिम रोटी कुत्ते को और गर की पहली रोटी आप गाय को अवश्य खिलाए क्योंकि दोस्तों आपने इस आटे में घी और चीनी मिलाई है तो और अपने आटे के उपर अपने उलियों की छाप दी है तो यह आटा और इस आटे से बनी हुई आपकी रोटी आपके सभी देवी देवताओं को और पित्रों के लिए जाती है और वे लोग इसे स्विकार भी करते हैं क्योंकि यह पूर्णत है आपके घरेलू और एक सु और स्विकरनी है रोटी बनती है आप दोस्तों इस उपाय को करें प्रती दिन करें तो आपके जीवन में आपको बदलाव पहले दिन से देखने लगेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में के वले इतना ही कल फिर आप से मुलागात होगी एक और नई वीडियो के साथ झाल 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 झाल